हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको फोर्थ class से ट्वेल्थ class तक का सारा स्टडी मटेरियल बिल्कुल free Available करवाया जाता है। तो हम जो अपनी NCERT की बुक रुचिरा पढ़ रहे हैं सिक्स्थ class की, उसमें अब हम पढ़ते पढ़ते हम अपने चतुर्दश पाठ तक पहुँच चुके हैं। और जो हमारा चतुर्दश पाठ है यानी लेसन नंबर जो फोर्टीन है, उसका नाम क्या है? Ahh Aah Cha, यानी ओह, अरे और ओह। अरे, अह का अर्थ होता है अरे, जैसे हम किसी बात पे कहते हैं ना अरे ये क्या हो गया, फिर कहते हैं ओह। ये दो शब्द हैं जिन जिनके ऊपर इस पाठ का नाम पड़ा है। अह का अर्थ है अरे और जो आ होता है उसका अर्थ हो गया ओह, और चा तो आपको पता ही है और के लिए लगाते हैं। तो इसका अर्थ के, इसका जो पाठ का नाम है वो क्या है? अरे और ओह। तो ये कैसा नाम है, आपको लगेगा कि अरे ये क्या है। तो इसमें एक बहुत अच्छी एक कहानी आई है। एक लड़का है अजीज नाम का, और जो क्या करता है, एक अपने मालिक के यहाँ पर काम करता है, सेवक रहता है वो, और उसके यहाँ पे दिन रात परिश्रम से काम करता है। लेकिन क्या होता है कि मालिक थोड़ा सा चतुर था और उसके ने जब कहीं जाने के लिए, घर जाने के लिए उसने जब छुट्टी मांगी तो उसने कुछ उसके सामने ऐसी शर्त रखी, ऐसा काम करने को कहा जो वो नहीं कर पा, नहीं कर सकता था। लेकिन फिर उसे एक वृद्धा ने सहायता की और जिसकी सहायता से उसने उसका असंभव जो काम था उसके लिए, वो जो उसके स्वामी ने उस बच्चे को जो काम दिया तो वो एक तरह से असंभव था कि नहीं कर सकता था। लेकिन एक वृद्धा मिली उनको, एक मतलब बूढ़ी महिला मिली, तो उनने उसको ऐसी तरकीब बताई कि जिससे क्या हुआ कि उसने वो काम पूरा कर लिया और उसके साथ में उसने अपने कार्य को पूरा किया और उसको छुट्टी भी मिली और उसका वेतन भी मिला। तो ये इस कहानी का पाठ का सार है। इसमें हम इस चीज़ को पढ़ेंगे कि कठिन परिश्रम अगर हम करते हैं तो असंभव चीज़ भी कभी-कभी हमें लगता है ना कि ये चीज़ असंभव है, ये हम नहीं कर पाएंगे, पर वो वाली भी हम पूरी कर सकते हैं। वो हमारा, हम किसी भी असंभव कार्य, कार्य को अपने परिश्रम के द्वारा, अपनी मेहनत के द्वारा पूरा कर सकते हैं। तो इसी के साथ में अब हम क्या करते हैं, अपना पाठ को पढ़ना शुरू करते हैं। ठीक है, अरे और ओह, अब ये दो शब्द आए हैं। अब ये दो शब्द कहाँ से आएंगे, क्या आएंगे, इसके बारे में जब हम पाठ पढ़ेंगे तब हमें पता चलेगा। तो यहाँ से साथ साथ में पढ़ते हैं। ठीक है, अजीजह, देखिए एक वचन का रूप आ गया इसमें। अजीज किसी का नाम है, कल भी आपको बताया था कि ये कर्ता होता है उसमें, या किसी का नाम जब बताया जाता है तो उसमें हम प्रथमा विभक्ति लगाते हैं। तो ये प्रथमा विभक्ति एक वचन का नाम है। अजीजह, अजीज कैसा है? सरलः परिश्रमी च आसीत। अजीज एक किसी लड़के का नाम है, वो कैसा है? सरल, सरल और परिश्रमी। और कहाँ से आया? इस च से, सरल और परिश्रमी था। अब यहाँ पे यदि अस्ति होता, यहाँ पे यदि अस्ति होता तो हम उसका अर्थ निकालते हैं, लेकिन आसीत यहाँ पे हो गया तो ये हो गया भूतकाल का, ठीक है, भूतकाल की सहायक क्रिया हो गई। तो इसमें हो गया अजीज सरल और परिश्रमी था, ठीक है। सह यानी वह, स्वामिनः स्वामी यानी उसके जो मालिक थे, उसके जो स्वामी थे, उसकी सेवायाम लीनः आसीत, उसकी सेवा, स्वामी की सेवा में, सेवा में ही, एव का अर्थ क्या होता है? ही। हम क्यों इसलिए हमने पहले इसका अर्थ नहीं बताया, क्योंकि बाद में जब यहाँ से हम इसके साथ में, इस शब्द के साथ में इसको जोड़ेंगे तब इसका सही अर्थ निकलेगा। वह स्वामिना है यानी स्वामी की सेवायाम, देखिए सेवा कैसा है? सेवा आकारांत स्त्रीलिंग शब्द है तो इसका सप्तमी विभक्ति में, क्योंकि सेवा में इसका अर्थ निकाला है तो इसमें जब सेवायाम लगा हुआ है तो ये सप्तमी विभक्ति एक वचन का रूप है। और सप्तमी विभक्ति किसके लिए होती है? अधिकरण के लिए। और अधिकरण के जो चिन्ह होते हैं वो कौन से होते हैं? मैं पे पर, मैं या पे या पर, यही अर्थ निकालते हैं हम। तो इसमें जब सेवायाम हम देखेंगे कि सेवायाम किस, देखिए अनुवाद करना हम आपको सिखा रहे हैं कि जैसे सेवायाम लिखा हुआ है तो इसका अर्थ आप क्या करोगे कि सेवा की लगाओगे, सेवा के लिए इसको कहोगे, सेवा को कहोगे इसके लिए, या सेवा में कहोगे। इसके सेवा जो शब्द है उसमें जब याम लगा है तो इसमें आप उसका क्या अर्थ बनाओगे। अर्थ हम किस प्रकार से बना पाते हैं जब हम इन विभक्तियों को पढ़ते हैं। विभक्तियां हमें यही सिखाती हैं कि किस हमें शब्द के साथ में कौन सी, कौन सा हमें उसमें चिन्ह जोड़ना है, ने जोड़ना है, को जोड़ना है, से जोड़ना है, अलग होने वाला से जोड़ना है, के लिए लगाना है, के द्वारा लगाना है। तो ये हमें विभक्तियों से ज्ञान होता है और हम विभक्तियां आपको बता चुके हैं और अब कारक का आपका एक हम सेपरेट वीडियो भी बनाते जा रहे हैं। तो इसमें लिखा है सह यानी वह स्वामी की, स्वामी की सेवा में, स्वामी की सेवा में ही लीन आसीत, लीन था यानी मगन रहता था, यानी परिश्रम क्या करता था, लीन यानी मग्न रहता था, हमेशा उनकी सेवा करता रहता था। तो इसका अब आपको समझ में आया कि सेवायाम में हमने क्या लगा दिया, सेवा। जब स्त्रीलिंग शब्द क्या होता है तो बालिकायाम बनता है उसका, सप्तमी विभक्ति एक वचन का बालिकायाम है ना। और जब राम अगर अकारांत होता है तो उसका ए के लिए बनता है, यही बताया था। तो यहाँ पे स्त्रीलिंग शब्द है, याम लग गया तो ये सेवायाम बन गया, तो इसका अर्थ हो गया सेवा में, ठीक।
वह स्वामी की सेवा में ही लीन आसीत, लीन रहता था, मग्न रहता था, यानी हमेशा करता रहता था। अब क्या हुआ? एकदा, एक बार, अव्यय पद में पढ़ाया एकदा, एव, ये सारे च, ये सारे हमने बताए हुए हैं आपको अव्यय शब्द जब बताए हुए हैं तो। एकदा, एक बार, सह यानी वह, ग्रहम, अब ग्रहम शब्द, अब आप देखेंगे कि ग्रहम में, ग्रहम का आप क्या अर्थ निकालेंगे, घर के लिए लगाएंगे इसको, या घर को कहेंगे, घर में कहेंगे, या क्या कहेंगे। गंतुम अवकाशम वांछति, वांछति वांछ होता है चाहना, ठीक है, और यहाँ पे वांछति हो गया यानी चाहता है। एक बार चाहता है, क्या चाहता है वह, ग्रहम यानी घर, गंतुम जाने के लिए अवकाश, घर को जाने के लिए। अब देखिए इसमें जब ये, ये ग्रह शब्द क्या है हमारा, अकारांत नपुंसकलिंग है, अकारांत नपुंसकलिंग शब्द है ये, और इसका प्रथमा में भी ग्रहम बनता है और इसका द्वितीया में भी ग्रहम बनता है, क्योंकि फलम फले फलानी, फलम फले फलानी, आपको पता है प्रथमा और द्वितीया में क्या होता है, रूप एक ही प्रकार का बनता है। तो यहाँ पे भी ग्रहम हो गया और यहाँ पे भी ग्रहम होता है। तो हम इसमें दो चीज बता सकते हैं, या तो एक घर से कह सकते हैं या घर ने कह सकते हैं। तो घर तो कोई काम करेगा नहीं, है ना, तो उसमें हम नी शब्द नहीं लगाएंगे। लेकिन घर, घर को द्वितीया विभक्ति का, द्वितीया विभक्ति का चिन्ह क्या होता है, प्रथमा का चिन्ह होता है ने और द्वितीया का विभक्ति का चिन्ह होता है को, ठीक है। तो प्रथमा में हम क्या कहते हैं, उसके घर, सिर्फ वहां पे घर का अर्थ निकलेगा, लेकिन घर को, घर को अगर हमने उसमें उसका सही अर्थ निकाला तो वो उचित अर्थ लगेगा कि घर को जाने के लिए अवकाश को चाहता था, अवकाश चाहता था। अवकाशम वांछति यानी अवकाश को चाहता था या अवकाश चाहता था, क्योंकि नपुंसक लिंग में एक ही प्रकार के बनते हैं दोनों में, ग्रहम इसमें भी बनेगा, इसमें भी बनेगा, अवकाशम इसमें भी बनेगा और अवकाशम इसमें भी बनेगा, ठीक है। तो हम इसमें को का अर्थ भी लगा सकते हैं और सिर्फ हमें सिर्फ अगर उसको सिर्फ बताना है तो वो भी हम कर सकते हैं कि अवकाश को चाहता था या अवकाश चाहता था, ठीक है। क्योंकि हमने आपको बताया कि सिर्फ अगर हमें सिर्फ किसी चीज़ का सिर्फ नाम बताना है, ठीक है, तो उसमें भी हम क्या करते हैं, प्रथमा विभक्ति लगाते हैं, और जहाँ पे हमें को जोड़ना होता है वहाँ पे हमारी द्वितीया विभक्ति लगती है। और द्वितीया विभक्ति की पहचान क्या है, मूलतः उस शब्द में आपको या तो हलंत दिखेगा या अंतिम शब्द के ऊपर आपको अनुस्वार दिखेगा, अम शब्द की ध्वनि आएगी उसमें। तो इसमें हम समझ जाएंगे या तो ये किसी का नपुंसकलिंग है कोई शब्द, उसका या तो नाम बता रहा है या फिर उसमें को का अर्थ बता रहा है, या फिर इसमें क्या आएगा किस ग्रह को, घर को, अवकाश को, ऐसी चीजें, ठीक है।
तो एकदा एक बार वह गृहम वह घर को गंतुम जाने के लिए, तुम जो शब्द आता है ना, तुम एक प्रत्यय होता है, तुमुन प्रत्यय होता है जबकि, लेकिन इसका तुम शेष रह जाता है, तुम तुमुन प्रत्यय होता है ये। और जब ये किसी धातु रूप में जुड़ता है, जैसे एक तो आप प्रत्यय आपको बताया था, अभी शॉर्ट में बताते चल रहे हैं साथ साथ में, क्योंकि अभी पहला हमारा काम क्या है, हमें रीडिंग करनी है। तो हम इसमें क्या करते हैं, त्वा शब्द शेष रह जाता है। ऐसे ही जब तुमुन प्रत्यय कहीं पर जुड़ता है तो उसका तुम शेष रह जाता है, ठीक है, उन हट जाता है, ऊ की संज्ञा हो जाती है और हलंतम की इत संज्ञा हो जाती है, मतलब ये दोनों लोप हो जाते हैं। तो तुम शेष, इसका अर्थ जहां तुम जहां पे लगेगा ना वहां पे इसका अर्थ हो जाएगा के लिए, जाने के लिए, खाने के लिए, गंतुम, ठीक है, दृष्टुम यानी देखने के लिए, पातुम पाने के लिए, जहां पर भी होगा तुम लगा होगा वहां पे आप उसका अर्थ लगाएंगे के लिए, किसी भी जब क्रिया में तुम लगा होगा, ठीक है। अगर किसी संज्ञा शब्द में लगा होगा के लिए लगाना होगा तो, तो हम चतुर्थी विभक्ति लगाएंगे, लेकिन यदि क्रिया में हमें के लिए शब्द लगाना है तो हम उसमें तुम प्रत्यय जोड़ते हैं। क्योंकि अभी आप एक चीज में कंफ्यूज हो सकते हो ना कि आपने बताया कि के लिए जो होता है चतुर्थी विभक्ति का आता है चिन्ह है, के लिए जो है वो क्या है, के लिए जो शब्द है वो चतुर्थी विभक्ति का चिन्ह कहा जाता है। कि जहां पे चतुर्थी विभक्ति होगा उसके अर्थ में हम के लिए लगाएंगे, राम के लिए, बालक के लिए, पढ़ने के लिए, ठीक है। पढ़ने के लिए नहीं आएगा, क्यों? पढ़ना एक क्रिया है, क्रिया में जब के लिए शब्द हमें बताना है तो उसमें हम तुम तुमुन प्रत्यय लगाते हैं जिसका तुम शेष रह जाता है, ठीक है। इतना समझ में आया? तो तुम जहां पे शब्द दिखेगा, देखिए कहीं पे आपको ती तह अंति नहीं दिख रहा है, सी था था नहीं दिख रहा है, आमी आवा आमा नहीं दिख रहा है, आपको कौन सी क्रिया नहीं दिख रही है, जो आपकी भूतकाल की क्रिया नहीं दिख रही है, श्यता श्यंती नहीं दिख रहा है, लोट लकार की क्रिया नहीं दिख रही है, तो आप कहेंगे ये गंतुम शब्द कैसे बन गया? गम जो धातु है, जाने की धातु है, उसके गच्छ के रूप बनते हैं, गच्छति गच्छत गच्छन्ति बनता है, लेकिन इसमें गंतुम कैसे हो गया, ये भी तो सोचने वाली है। पातुम पाने के लिए कैसे बन गया, है ना। तो तुम शब्द इसलिए हमने आपको बता दिया कि कहीं पे भी दिखेगा ना तो उसका अर्थ उस क्रिया आपको के लिए लगाएंगे उस क्रिया में, ठीक है। तो एकदा यानी एक बार, सह यानी वह, गृहम घर को जाने के लिए अवकाश चाहता है, अवकाश को चाहता है यानी छुट्टी मांगता है, वांछति इच्छा करता है, चाहता है। स्वामी, स्वामी कैसा था? चतुरः आसीत। स्वामी कैसा था? चतुर था। सह वह चिंतयति, अब यहाँ पे सोचता है, अचिंत्यत होता तो भूतकाल की क्रिया हो जाती है, अचिंत्यत होता तो सोचता था, लेकिन जब उसने छुट्टी चाही तब स्वामी चतुरः आसीत, स्वामी चतुर था, सह चिंतयति उसने सोचा, वह सोचता है, अजीजः, अजीज इव, यानी इव का अर्थ क्या होता है? जैसा, बताया था आपको। अजीज जैसा ना को अपि अन्य कार्यकुशल, यानी अजीज जैसा नहीं कोई भी, को अपि कोई और अपि भी। को का अर्थ क्या हो गया? को का अर्थ हो गया आपका कोई, ठीक है, और अपि का अर्थ क्या हो गया? भी। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका अजीज अजीज जैसा न नहीं है कोई भी अन्य कार्य कुशल, अन्य कोई भी कार्य में कुशल नहीं है। कार्य करने में सबसे अच्छा अजीज के जैसा, अजीज के जैसा ना को अपि कोई नहीं है, नहीं को अपि कोई नहीं है। अन्य मतलब अन्य कोई भी इतना कार्यकुशल नहीं है। एव, ये एव नहीं है, एव आएगा। एव अवकाशस्य अपि वेतन ग्रहीष्यति। और अब उसने क्या सोचा? एव अवकाशस्य, इसलिए ये क्या करेगा? अवकाश का भी वेतन ग्रहीष्यति। इस प्रकार एव यानी ही, अब इसमें ही जो शब्द आया है हम ही ना लगा के इसको किस रूप में प्रयोग करेंगे? जैसे अवकाश, अवकाश का वेतन भी लेगा ही। तो उन्होंने कहा कि ऐसा कोई परिश्रमी तो है नहीं और ये तो अपने अवकाश का भी लेगा ही। मैंने सोचा ये तो लेगा ही। अब ये लेगा, ये ही जो शब्द आया वो अपने सबसे अंत में आया। तो मालिक ने क्या सोचा कि अजीत जैसा कार्यकुशल तो कोई है नहीं और अवकाश का भी सिया है ना, काकी के का अर्थ निकले, अवकाश का भी वेतन ग्रहीष्यति, लेगा, है ना, लेगा ही। वो तो अवकाश का भी धन लेगा क्योंकि भाई कार्यकुशलता से काम करता है तो वो तो अवकाश का भी धन लेगा। तो उन्होंने कहा, तो क्या हुआ? एव चिंत्यति, अब एव है यहाँ पर। अब देखिए एव का हम अर्थ ही अर्थ कहाँ निकालेंगे? चिंतित्वा सोचकर स्वामी कथयति, यह सोचकर ही स्वामी कहता है, ऐसा सोचकर ही। देखो त्वा शब्द लग गया, त्वा में क्या होता है? करिया करके का अर्थ निकलता है, बताया था। जहां पे एक त्वा प्रत्यय होता है, एक त्वा प्रत्यय जहां पर होता है वहां पर क्या क्रिया निकलती है? क्रिया का अर्थ में हम कर या करके लगा देते हैं, जैसे पढ़ करके, सोच करके, लिख करके, लिख कर। तो ऐसा सोच कर ही स्वामी कहता है, कथयति कहता है। अहम, अब वो जब उसने छुट्टी के लिए कहा तो उसने क्या सोचा, ये तो लेगा ही, अपने अवकाश का धन भी लेगा, क्योंकि इसके जैसा कोई परिश्रमी और अन्य कार्यकुशल है नहीं कि हम दूसरे को रख लें। तो अब उन्होंने क्या, तो उसने ऐसा सोचकर ही कुछ कहा। हम्म, क्या कहा? अहम यानी मैं, तुभ्यम तुमको, अवकाशस्य, अवकाश का, वेतनस्य, वेतन का, च सर्वम धनम, और अवकाश का और, अवकाश का और वेतन का सर्वधनम, सारा धन दास्यामि यानी दूंगा। उसने क्या कहा, मैं तुम्हें, अहम यानी मैं, तुभ्यम यानी तुमको, अवकाश का और, अब ये चा का अर्थ क्या होता है, और, तो ये और हमने इन दोनों के बीच में लगा दिया कि मैं तुमको, मैं तुम्हें अवकाश का और वेतन का, यानी अवकाश जो लोगे तुम उसका और तुम्हारा जो वेतन का पैसा बन रहा है सारा धन दास्यामि दूंगा। अब उसने कहा, पहले सोच लिया कि इस जैसा कोई परिश्रमी तो है नहीं और ये अवकाश का अपना धन भी लेगा, वेतन का भी लेगा, तो उनने सोचा कि अब क्या किया जाए। तो उसने एक उपाय सोचा, कुछ सोचा और उसने कहा कि मैं तुम्हें तुम्हारे वेतन का और अवकाश का सारा धन दूंगा, परम लेकिन एतर्धम त्वम, लेकिन तुमको क्या वस्तुद्वयम आनय, एतर्धम मतलब इस प्रकार की तुमको वस्तुद्वयम दो वस्तुएं आनय यानी लाना है। अब कौन कौन सी दो वस्तुएं लाना है, आनय का अर्थ होता है लाना। तो उन्होंने कहा कि परम लेकिन तुमको इस प्रकार की दो वस्तुएं लाना है। कौन सी, अह यानी अरे ओह, अरे और ओह, च इति, अरे और ओह, ये दोनों वस्तुएं तुम्हें लाना है। अब देखिए कौन सी वस्तुएं, वस्तुओं का नाम उसने क्या बताया, अरे और ओह। अब ये तो क्या है, हमारे अचानक से निकलने वाले शब्द हैं हमारे मुंह से, ये कोई वस्तुएं तो है नहीं है जो कहीं पे भी कहीं मिलती हो वहां से हम ढूंढ के ले आए। तो उसने सोची ऐसा लगाया, <laughs> सोचा कि अब इसको हम कैसे घर ना जाना जाना पड़े और ना का इसको वेतन देना पड़े, इसकी अवकाश का भी धन ना देना पड़े। तो उसने क्या, मालिक ने जो स्वामी था उसने क्या लगाया, अपने उसमें बुद्धि से एक ट्रिक लगाई कि इसको ऐसा काम बताते हैं जो असंभव होगा। तो उसने कहा कि मैं तुम्हें जाने दूंगा और तुम्हें अवकाश का और, और वेतन का पूरा धन दूंगा, लेकिन तुमको क्या करना है, दो चीज़ें लेके आनी है। बोले क्या लेके आनी है, कि अरे और ओह, ये दो चीज़ें लेके आनी है। अब ठीक है, अब देखिए आगे क्या होता है। अब देखिए कितना कठिन काम है, अरे और ओह, ऐसी कोई चीज़ें मिलती हैं क्या कहीं पे? तो अब देखिए अजीज को मिलती हैं या नहीं मिलती हैं, देखते हैं। एतत् श्रुत्वा, एतत् यानी ये, यह, श्रुत्वा सुनकर, देखिए त्वा आ गया, श्रु धातु किसकी होती है? श्रवण यानी सुनने की, और त्वा शब्द लग गया तो इसमें क्या बन गया? इसका अर्थ बना सुन करके या सुनकर। अजीज अजीज वस्तु यानी द्वयम, द्वय शब्द किसके लिए बताते हैं? दो के लिए। दो वस्तुएं आने तुम यानी लाने के लिए, देखिए तुम आ गया इसमें, तुम शब्द लगा हुआ है यानी लाने के लिए निर्गच्छति निकल गया, निकलता है। एतत् श्रुत्वा यह सुनकर अजीज वस्तुद्वयम दो वस्तुएं लाने के लिए निर्गच्छति यानी निकल जाता है, निकलता है। सह वह इतस्तः, इतस्तः यानी इधर, इतस्तः यानी इधर और उधर, ठीक है। परिभ्रमति, परिभ्रमति यानी घूमता है, चारों ओर इधर उधर घूमता है, ठीक है। परि का अर्थ हो जाता है चारों ओर, और इधर उधर चारों ओर क्या करता है? भ्रमति, घूमता है। जनाम, जनान पृच्छति, लोगों से पूछता है। आकाशम पश्यति, आकाश को देखिए अम शब्द आ गया तो इसमें को लगा दिया, आकाश को देखता है। धराम प्रार्थयति, धराम यानी धरती, पृथ्वी, भूमि, धराम यानी पृथ्वी को प्रार्थती, प्रार्थना करता है। परम लेकिन सफलताम, लेकिन सफलता को नैव प्राप्नोति, नहीं प्राप्त कर पाता है, लेकिन वो सफलता को प्राप्त नहीं करता है। चिंत्यति सोचता है इसके बाद कि परिश्रमस्य यानी परिश्रम का धन सह नैव प्राप्स्यति, यानी परिश्रम का, अब यहाँ पे स्या लगा है तो हम क्या लगाएंगे? परिश्रम का, इसका अर्थ हम इस प्रकार से बनाएंगे, जहां स्या दिख जाए वहां उस आप उसी जो शब्द है उसमें का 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 जोड़ दीजिए तो वो हिंदी का आपका अनुवाद बन जाएगा। चिंत्यति सोचता है, परिश्रम यानी परिश्रमस्य परिश्रम का धन सह यानी वह नैव नहीं प्राप्स्यति, नहीं प्राप्त कर पाएगा, नहीं प्राप्त कर सकता है, क्योंकि अब उसको ऐसी चीजें मिल ही नहीं रही हैं, ना अरे दिख रहा है ना ओह दिख रहा है। कुत्रचित यानी कहीं पर एका, तभी क्या होगा, कहीं पर एक वृद्धा मिलती, अब उसको क्या होगी कि एक वृद्धा मिल जाएंगी, एक वृद्धा मिलती, मिलती है। कैसे मिली? सह वह ताम यानी उनको सर्वाम सारी व्यथा श्रावयति, यानी वह उनको, ताम यानी उनको, सर्वाम सारी व्यथा, अपनी सारी बात, अपनी सारी व्यथा, अपनी सारी परेशानी श्रावयति यानी सुनाता है।
सा विचार्यति। अब किसके बारे में आ गया? अब देखिए यहाँ पे जो सा लिखा हुआ है इससे अर्थ किसका निकला? अब यहाँ पे था सह, अब देखिए दो सर्वनाम शब्द आ गए यहाँ पे, यहाँ पे था सह यानी किसके बारे में बता रहे थे? ये पुल्लिंगवाची शब्द है। पुल्लिंग और स्त्रीलिंग बताए हैं सर्वनाम आपको कि वह के लिए पुल्लिंग में कहते हैं सह और स्त्रीलिंग के लिए कहते हैं सा। ठीक है, ये इसलिए बताया कि अब आपको दोनों में अंतर समझ में आए कि यहाँ पे सह जब बताया है तो इस किसके बारे में बात हो रही है? अजीज के बारे में, कि अजीज ताम, अजीज ने उनको सारी व्यथा श्रावती सुनाई, सुनाता है। ता है क्यों लगाएंगे? क्योंकि ती शब्द लगा हुआ है, वर्तमान की बात हो रही है। सह यानी वह, ताम यानी उनको, सर्वाम सारी व्यथा को श्रावयति सुनाता है। अब आ गया सा विचार्यति, देखिए सह नहीं है सा लिखा है, तो इसका अर्थ क्या है? किसको सुना रहा था वो? वृद्धा को, जो वृद्ध महिला मिली थी उनको सुना रहा था। तो यहाँ पे जो सा शब्द आया वो किसके लिए आया? वृद्धा के लिए। सा विचार्यति, तो उन्होंने वो विचार करती हैं, क्या करती हैं कि स्वामी, जो स्वामी हैं वो अजीज आए, अजीज के लिए धनम दातुम न इच्छति, अजीज के लिए धन देने के लिए ना इच्छति, धन को देने के लिए इच्छित नहीं है, यानी इच्छा नहीं है उसकी कि अजीज के लिए वो धन दे दे। तो क्या हुआ? सा वह, अब ये सा कौन सी है? वृद्धा वाले के लिए है, सह नहीं है, क्या है? सा। वह तम यानी उसको कथयति कहती हैं, क्या कहती हैं? तुभ्यम तुम वस्तुद्वयम दो वस्तुएं, दो वस्तु, तुभ्यम यानी तुमको, वस्तुद्वयम दो वस्तुएं ददामी देती हूं। उन्हें क्या कहा कि सा यानी वह, तम यानी उसको, कथयति कहती है कि तुभ्यम यानी तुमको, वस्तुद्वयम दो वस्तुएं देती हूँ, परम लेकिन, द्वयम यानी दोनों ही, दोनों ही एव आ गया ना ही, पर दोनों ही बहुमूल्यम, बहुत, बहुमूल्य का मतलब क्या होता है? बहुत उसका मूल्य यानी कीमती, बहुमूल्यम वर्तते बहुत मूल्य की है। ठीक है, उन्होंने क्या कहा? लेकिन द्वयम एव यानी दोनों ही बहुमूल्यम बहुमूल्यकम वर्तते बहुत ही मूल्य की है, मतलब बहुत कीमती है। उनने ये नहीं बताया कि उसने, उनने ये कहा, वृद्धा जो महिला थी उनने क्या कहा कि मैं तुमको दो वस्तुएं देती हूँ और दोनों ही कैसी हैं? बहुत बहुमूल्य हैं। तो प्रसन्न, प्रसन्न होकर सह, अब देखिए ये इसमें कौन सा सह आ गया, अब किसके बारे में बात हो रही है, सह है या सा है? सह दिख रहा है तो अर्थ क्या लगाएंगे कि पुल्लिंगवाची शब्द यानी अजीज के लिए बात हो रही है, और सा जहां पे आ रहा है उसका अर्थ निकालेंगे कि ये वृद्धा के लिए बात हो रही है। तो प्रसन्न, प्रसन्न होकर सह वह स्वामिनः यानी स्वामी के समीपे, पास में आगच्छति। अब समीपे हो गया ना, तो जैसे रामे होता है, फले होता है, यानी मैं शब्द लगाना है। समीप में आगच्छति आता है। प्रसन्न होकर, प्रसन्न, वह प्रसन्न होकर स्वामी के समीप में आता है। अब क्या हुआ, चलिए आगे बढ़ते हैं। अजीजम यानी अजीज को, अब देखिए अजीजम हो गया, अजीजह नहीं है, अजीजम यानी अम शब्द लग गया को। अजीबम, अजीजम दृष्ट्वा, अजीज को देखकर स्वामी चकितः भवति, स्वामी चकित हो गया है ना, चकित होता है। क्यों चकित होता है? तो स्वामी शनैः शनैः पेटिकाम उद्घाट उद्घाटति। अब क्या हुआ कि अजीज को देखकर स्वामी क्या हो जाता है, चकित हो जाता है। फिर स्वामी क्या करते हैं, शनैः शनैः, शनैः का अर्थ होता है धीरे धीरे, शनैः शनैः धीरे धीरे पेटिकाम, पेटी को क्या करता है, उद्घाटति, खोलता है। अब क्या होगा, देखिए ये दो पेटियां हैं, इनको खोल रहा है, ठीक है। जैसे ही उसने उद्घाटन करना, जैसे उद्घाटन करना आपने पढ़ा होगा, सुना होगा शब्द, तो उद्घाटन का अर्थ होता है यानी खोलना। तो क्या करते हैं, पेटिकाम यानी पेटिका को, आम शब्द लग गया, पेटिका को क्या करता है, उद्घाटयति यानी खोलता है। और पेटिकायाम, पेटिकायाम पेटिका में क्या था, एक लघु पात्र द्वयम, लघु यानी छोटे, लघु का अर्थ क्या हो गया, छोटे पात्र द्वयम, दो पेटी को खोलता है, धीरे धीरे पेटी को खोलता है, उसमें लघु यानी छोटे पात्र द्वयम, दो पात्र थे। पेटिकायाम वही लतायाम बताया है, पेटिका में, मैं शब्द आ गया। आ, पेटिका कैसा है, एक स्त्रीलिंगवाची शब्द है, इसलिए उसमें क्या लगाया, याम शब्द लगाया, तो उसमें हम सप्तमी विभक्ति का मैं चिन्ह जोड़ेंगे। पेटी में लघु पात्र द्वयम, दो छोटे पात्र थे। कैसे हम लगाएंगे, छोटे पात्र, दो छोटे पात्र थे। प्रथमम, पहले में, प्रथमम सह एकम लघु पात्रम उद्घाटयति। प्रथ, प्रथम यानी पहले, पहले वह एक लघु पात्र उद्घाटयति, पहले वह क्या करेगा, एक लघु पात्र को खोलता है। दो छोटे पात्र थे उसके अंदर, तो उसमें वो क्या करेगा, प्रथम यानी पहले, सह, वह, अब ये किसके लिए सह आ रहा है, स्वामी के लिए, क्योंकि क्रिया कौन कर रहा है, स्वामी कर रहा है ना। स्वामी ने धीरे धीरे पेटी को खोला, उसमें दो छोटे छोटे पात्र थे। अब प्रथम यानी पहले, अब क्या होगा वो, वह एक लघु पात्रम उद्घाटयति, एक लघु पात्र को खोलता है। सहसा अचानक से ही क्या होगा, एका एक, मधुमक्षिका, एक मधुमक्खी निर्गच्छति, निकलती है। अब क्या होगा, जैसे ही उसने एक छोटी पेटी के दो लघु पात्र में से एक लघु पात्र को जैसे ही खोलता है, एक लघु पात्र उद्घाटयति, सहसा अचानक से ही एक एक मधुमक्षिका निर्गच्छति, मधुमक्खी निकलती है। तस्य, और क्या करती है, उसके हस्तम दशति, और उसके हाथ पर क्या करेगी, हाथ को डस लेती है, दंश मार देती है, यानी अपना डंक मार देती है। क्या करेगी, और उसके हस्त, हस्त को दशती, यानी क्या कर लेती है, दंश उसमें मार देती है या डंक मार देती है या काट लेती है। तस्य क्या हो गया, उसके, ठीक है, उनके, उसके, और उनके हाथ को, हस्तम है ना, तो हाथ को दशती यानी काटती है। स्वामी, अब क्या हुआ, जैसे ही उनने पात्र खोला, एक मधुमक्खी निकली और मधुमक्खी ने एक मधुमक्खी का क्या करेगी, उनको दशती यानी उनके हस्त, हस्तम दशती, हस्त को काट लेती है, हाथ में काट लेती है, अपना डंक मार देती है। तो स्वामी उच्चय वदति, स्वामी उच्चय, स्वामी जोर से कहता है, आह, अरे कैसे चला है, आह यानी अरे। अब जैसे ही मधुमक्खी निकली और उसने उनके हाथ पे काटा तो उन्होंने कहा अरे, तो एक शब्द उनका पहला क्या निकल गया, अरे मुंह से। द्वितीयम, दूसरे लघु पात्रम उद्घाटयति, दूसरे लघु पात्र को खोलता है। एका, एक अन्य मक्षिका, एक, एक अन्य मक्ष-, मक्खी निर्गच्छति, एक और अन्य मक्खी निकलती है। सह, और वह क्या करती है, सह ललाटे दशति, और उसके कहाँ पर, ललाट पर यानी मस्तक पर दशति, माथे पर काटती है। पीड़ितः, पीड़ित होकर सह अत्युच्चय यानी अति उच्चय और जोर से चीत, चीत करोति, चीत करोति यानी और जोर से क्या करता है, चिल्लाता है। आह, क्या से चिल्लाता है, आ, ठीक है, यानी ओह, जिसका उसमें हिंदी में हम अर्थ कहेंगे ओह, तो इसको संस्कृत में कहते हैं आह, यानी अरे और ओह, ठीक है। इति अजीजः सफल आसीत, और जैसे ही उन्हें कहा ओह, पहले पहली मक्खी ने काटा तो बोले अरे, और फिर दूसरी ने मस्तक पे काटा तो बोले ओह, खूब तेजी से, यानी अत्य उच्चय। देखिए इसमें दो शब्द मिले हुए हैं, अति उच्चय यानी अति उच्चय, चीत्कार होती यानी चिल्लाता है, चीत करोति चिल्लाता है, आह यानी ओह, इति यानी इस प्रकार अजीजः सफल आसीत और सफल हो जाता था, सफल था स्वामी। और तो फिर क्या हुआ, स्वामी ने तस्मय उसको अवकाश से अवकाश का, वेतन से वेतन का, च यानी और, किस किस का? अवकाश का और वेतन का पूर्णम धनम ददाती, और पूर्ण धन दे देता है। बताइए, देखिए अजीज ने तो अपने परिश्रम से क्या किया, अब उसने तो दोनों वस्तुएं ढूंढ ली, वो सब जगह घूमता हुआ अगर वो परिश्रम ना करता और उसको वृद्ध महिला ना मिलती और वो उनको उपाय ना बताती तो क्या अजीज को मिल सकती थी क्या ये वस्तुएं? नहीं मिल सकती थी। तो क्या हुआ कि जो अजीज था उसने अपना परिश्रम किया और अपनी युक्ति से आइडिया लगाकर उसने क्या किया, वृद्धा की बात मानी और उस, किसको, स्वामी को वो दो लघु पात्र दे दिए। तो जैसे ही पहला खोला तो एक मक्खी ने उसके हाथ को हस्तम दशति, हाथ, हाथ को दश लिया यानी काट लिया। तो क्या हुआ, उसकी मुंह से आवाज़ क्या निकली, आह यानी अरे। और दूसरी निकली, दूसरे पात्र को खोला तो उसमें से ही निकली तो उसने ललाट पर काट लिया यानी मस्तक पर काट लिया। तो उनके मुंह से जोर से चिल्लाए, अत्युच्चय यानी अति उच्चय, बहुत जोर से चीत को चीत करोती, बहुत तेजी से चिल्लाए। क्या चिल्लाए, ओह। तो इस प्रकार से अजीज ने दोनों ही वस्तुएं उनको ढूंढ ली। तो अब उनको समझ में आ गई कि हाँ इसने तो दोनों वस्तुएं जो हमने कहा था अरे और ओह, दोनों वस्तुएं इसको मिल गई। तो उन्होंने उसका वेतन का और अवकाश का पूर्ण धन उसको दे दिया। अब बताइए स्वामी का इसमें किसका घाटा हुआ? स्वामी का है। <laughs> बिना काटे बिना उसके ही दे देते, लेकिन देखिए अब वो देना नहीं चाह रहे थे, लेकिन परिश्रम से अजीज ने धन अपना अवकाश का और वेतन का भी पूरा धन ले लिया। ठीक है, तो यही इस पाठ का सार था जिसका हमने साथ साथ अनुवाद किया और पूरा हमने पढ़ लिया। पूरा इसका समझ में आया, हमने इसीलिए एक एक शब्द बताया कि कहाँ पर आप कहीं पर आपको डाउट ना रह जाए। तो एक बार इसको अपन अब बिना उसके पढ़ लेते हैं तो अब आपको इसका अर्थ समझ में आ जाएगा। अजीजः सरलः परिश्रमी च आसीत्, अजीज सरल और परिश्रमी था। सह स्वामिना एव सेवायाम लीनः आसीत्, वह स्वामी की सेवा में ही सेवा में ही लीन था। एकदा सह गृहं गन्तुम् अवकाशं वाञ्छति, एक बार वह गृह जाने के लिए अवकाश चाहता है। स्वामी चतुरः आसीत्, स्वामी चतुर था। सह चिंत्यति, वह सोचता है, अजीजः एव न कोऽपि अन्य कार्यकुशलः एव अवकाशस्य अपि वेतनस्य अवकाशस्य अपि वेतनस्य ग्रहीष्यति, ये अवकाश का और वेतन का धन लेगा। एव एव चिंत्यति, ऐसा ही सोचकर, चिंत्यत्वा ऐसा सोचकर स्वामी कथयति, स्वामी कहता है, अहम तुभ्यम, मैं तुमको अवकाशस्य वेतनस्य च सर्वं धनं दास्यामि, मैं तुमको अवकाश का और वेतन का सारा धन दूंगा, परम लेकिन एतर्धम इसके लिए त्वम तुम्हें वस्तु द्वयम आनय, तुम दो वस्तुएं लेकर आओ, अह आ च यानी अरे और ओह ये दोनों। तो फिर क्या हुआ, एतत् श्रुत्वा यह सुनकर अजीजः वस्तुद्वयम् आनेतुं निर्गच्छति, यह सुनकर अजीज दो वस्तुएं लेने के लिए निकलता है। सह इतस्तः यानी इधर उधर परिभ्रमति घूमता है, जनान पृच्छति लोगों से पूछता है, आकाशम पश्यति आकाश को देखता है, धराम प्रार्थयति यानी धरा, धरा से प्रार्थना करता है, भूमि से प्रार्थना करता है, परम सफलता नैव प्राप्नोति लेकिन उसको सफलता प्राप्त नहीं होती है। चिंत्यति सोचता है कि परिश्रमस्य धन सह नैव प्राप्स्यति कि उसको परिश्रम का धन प्राप्त नहीं होगा। कुत्रचित कहीं पर एक वृद्धा मिलती, अब उसको कहीं पर एक वृद्धा मिलेंगी। सह ताम सर्वाम व्यथा श्रावती, वह उनको सारी व्यथा सुनाता है। सा विचार्यति, अब वो सोचती हैं कि स्वामी अजीजाय धनम दातुम न इच्छति, कि स्वामी अजीज को धन देने के लिए इच्छा नहीं करता है, उसकी इच्छा नहीं है। ताम सा ताम कथयति, सा वो तम कथयति उसको कहती हैं, क्या कहती हैं, तुभ्यम तुमको द्वयं वस्तु द्वयं ददामि, दो वस्तुएं देती हूँ। परम लेकिन द्वयम एव बहुमूल्यम बहुमूल्यकम वर्तते, लेकिन दोनों ही बहुमूल्य हैं। प्रसन्नम सह, अब वो प्रसन्न होकर वह स्वामी समीपे आगच्छति, स्वामी के समीप में आता है। अजीजम दृष्ट्वा, अजीज को देखकर स्वामी चकित भवति, स्वामी चकित हो जाता है। स्वामी शनै शनै पेटिकायाम उद्घटी, स्वामी धीरे धीरे पेटिका को खोलता है। पेटिकायाम लघु पात्रम द्वय आसीत, यानी दो लघु पात्र थे उसमें। प्रथमम सह एक लघु पात्रम उद्घाटयति, पहले वो एक लघु पात्र को उद्घाटित करता है, खोलता है, तो सहसा अचानक ही एक मधुमक्षिका निर्गच्छति, एक मधुमक्खी निकलती है और तस्य हस्तम दशति, क्यों ऐसे खोल रहे थे ना तो हाँ निकली और उसने हाथ पर क्या किया, तस्य हस्तम दशति, हाथ पर काट लिया। स्वामी उच्चय वदति, खूब जोर से बोला, अह यानी अरे। तो द्वितीयम लघु पात्रम उद्घाटित, अब दूसरे को खोल के देखता है, क्योंकि अजीज ने तो बोला था कि इसमें बहुत बहुमूल्य वस्तुएं हैं। <laughs> ठीक है, तो द्वितीयम लघु पात्रम उद्घाटयति, दूसरे लघु पात्र को उद्घाटित करता है, तो एक अन्य मक्षिका, एक अन्य मक्खी निर्गच्छति निकलती है। सह ललाटे दशति, तो क्या करते हैं कि वो ललाट पर काट लेती है उसके, तो पीड़ित स पीड़ित होकर दर्द से स अत्युच्चय, अति उच्चय यानी बहुत जोर से चीत करोति, चिल्लाता है, आ यानी अरे, और वो कहता है ओह, तो इति अजीजः सफल आसीत, और इस प्रकार अजीज सफल हो जाता है। स्वामी तस्मै, स्वामी उसको अवकाशस्य यानी अवकाश का वेतनस्य च पूर्णम धन धनम ददाति, और स्वामी उसको क्या करता है, अवकाश का और वेतन का पूरा धन दे देता है। तो इस प्रकार से हमारा अनुवाद पूरा हो गया। तो इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है कि हम परिश्रम से, ये असंभव कार्य था एक तरह से, उसके लिए कैसा असंभव कार्य था, ऐसा कोई काम हो सकता था कि, कि अह यानी अरे और ओह ऐसी कोई वस्तु है वो कहीं से ला के दे सके।
लेकिन उसने परिश्रम किया, अब यहाँ वहाँ घूमा तो उसको वृद्धा मिली तो उसको उपाय मिल गया और इस प्रकार से वो अपने कार्य में सफल हो गया। तो सफलता परिश्रम करने से अवश्य ही मिल जाती है, ठीक है। इसकी ये शिक्षा है और वो सभी बच्चों के लिए है कि हर कोई जो परिश्रम करेगा तो उसको सफलता अवश्य ही मिलेगी। तो हम नेक्स्ट वीडियो में इसके अभ्यास कार्यों को शुरू करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद।